हम लगातार के चाइनीज सेक्रेशन के बारे में सदन में एक बार नहीं, दो बार नहीं, अनेक बार उठाए और सरकार चर्चा को ठालती रहे आज भी जो तवांग एरिया में चाइनीज का घुस्मेंट हुआ है, उसके बारे में भी हम आज चर्चा करना चातें थे, इसलिए हमने सभी अपोजिशन पाटी के नेताओं ने मिलके नोटिश भी दिया था, लेकिन वो चर्चा के लिए बैयार नहीं थे, एक स्टेप्मेंट वो भी हमारे डिफेंस मिनिस्टर ने दिया और जल्दी चलेगे, यह हमारे सदन की प्रथा रही है, प्रैक्टिस रही है, कि जब कोई स्टेप्मेंट मिनिस्टर करता है किसी दिसे पर, तो उस पर क्लारिफिकेशन पूचा जाना है, और हमको यही कहा गया सदन के नेताने, और हमारे सबापती ने भी यही कहा, कि ख्लारिफिकेशन पूचा लेकिन ख्लारिफिकेशन को भी उन्होंने हमको मुका नहीं दिया, और हमारे भात सुनने के लिए भी वह तयार नहीं है, हम यहीं चाहते थे कि चर्चा के बाद सुनके वह रिप्लाई दे, हम मुसनने के लिए ताहर थे, लेकिन उन्होंने इस मसले को अपने ही तरीके से एक प्रेशार लेने के लिए अपनी बात रखे और चले, यह देश के लिए अच्छा नहीं है देश एक जूट रहे के हम देश के एक जूटता के लिए एकता के लिए सबी मिलके काम कर रहे हैं किसी में हमारे जो आज जवान लोग बहुत से पहले से सहीद हुए थी और आज भी बहुत जायल हो गए है और कितने उसमें बचेंगे हैं हम तो यह काम ना करेंगे कि उनको जल्दी हो स्पीडिली रहे कमर हो जाए और जल्द से जल्द वो फिर काम पे लगे लेकिन यह चीज़े भार नहीं आना उनकी गलतिया छुपाने के लिए क्लैरिफिकेशन नहीं दिए जब क्लैरिफिकेशन को मुखा नहीं दिए तब जो किये हैं उनके attitude के उपर और जो कहिना था और हमको बताना था वो चीज़ें हमको नहीं बताई इसलिए हमने यह सबी पार्टी के निदाओं ने यह तहीं किया कि बहतर यह है कुछ जब डिफेंस मिनिस्टरी जैसा वाक आउट करते वैसा उन्हों ही वाक आउट करके चल हमने वाक आउट किया लेकिन देश के शुरक्षिता के लिए देश के अठंड़ता के लिए हम सारे एक हैं और जो हमारे जवान बॉर्डर पे अब लड़ रहे हैं हम सभी लोग उनके साथ हैं इसमें कोई दोराई नहीं है